दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं GM के बारे में, Metacentric height. तो जो Metacentric height यानी कि GM, वो क्या होता है? GM का वैल्यू होता है is the vertical distance between the centre of gravity and the metacentre. तो जो वर्टिकल डिस्टेंस होता है सेंटर ऑफ ग्रेविटी और मेटा सेंटर के बीच में, उसको हम लोग GM के नाम से जानते हैं। यानी कि Metacentric height जो है, metacentric height is the vertical distance between the centre of gravity and the metacentre. अब बात करते हैं कि अगर GM जो है वो पॉजिटिव है, GM पॉजिटिव होने का मतलब क्या हुआ कि कील से लेकर के जो जी है, केजी का वैल्यू है लेस देन केएम से, उस केस में क्या होता है, GM पॉजिटिव होता है। तो जब भी केजी लेस देन होगा केएम से, यानी कि जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो लाई करता है बिलो मेटा सेंटर के, मेटा सेंटर से नीचे है, तो GM का वैल्यू क्या हुआ, पॉजिटिव हो गया। और जब GM पॉजिटिव होता है तो वो Stable इक्विलिब्रियम कराता है। जब Stable इक्विलिब्रियम करने का क्या मतलब हुआ कि जब भी वेसल अगर हील करता है ऑन the either side पे, तो जो राइटिंग मूवमेंट क्रिएट होता है, तो वो राइटिंग मूवमेंट क्या करता है, वो कम बैक कर देता है टू इट्स इनिशियल पोजीशन। तो उसी के लिए जब वेसल जो है अगर हील किया लेकिन GM पॉजिटिव है, जिससे कि राइटिंग मूवमेंट क्रिएट हुआ और वो वेसल को ब्रिंग बैक करता है to the its original position, तो इस केस को हम लोग Stable इक्विलिब्रियम के नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं कि GM जब निगेटिव हो जाता है, GM निगेटिव होने का मतलब हुआ कि जो केजी का वैल्यू ज़्यादा है केएम से, यानी कि अब जो जी है वो बिलो लाई नहीं कर रहा है मेटा सेंटर के, तो इस केस को हम लोग बोलते हैं unstable इक्विलिब्रियम। इसमें क्या होता है कि जब वेसल जो हील कर गया आइडर साइड पे, तो इसमें निगेटिव मूवमेंट क्रिएट होता है, जिसको हम लोग कैप्साइजिंग मूवमेंट के नाम से जानते हैं। अगर GM निगेटिव है तो कैप्साइजिंग मूवमेंट के कारण क्या होता है कि जो वेसल है वो फर्दर हील करना शुरू कर देता है और एक एंगल ऑफ हील ऐसा क्रिएट होता है जहाँ पे वेसल जो है कैप्साइज भी कर सकता है अगर negative GM है। तो इस केस को हम लोग unstable इक्विलिब्रियम के नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं कि GM का वैल्यू जीरो हो जाए, मतलब कि केजी का वैल्यू बराबर हो जाता है केएम के, यानी कि जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है और मेटा सेंटर है वो एक ही पॉइंट पे लाई कर रहा है, उस केस को हम लोग बोलते हैं neutral equilibrium. और neutral equilibrium में क्या होता है कि जो वेसल है वो एक मोटा हाथी के जैसा एक ही जगह खड़ा हो जाएगा, ना तो अब वो कम बैक करता है और ना ही हील करता है फर्दर। मतलब एक बार वो किसी एक्सटर्नल फोर्स की वजह से अगर पाँच डिग्री पोर्ट साइड पे चला गया तो वो पाँच डिग्री पोर्ट साइड पे ही रहेगा। क्यों? क्योंकि उसका केजी और केएम अभी बराबर है, ना तो वो कम बैक करता है और ना ही फर्दर हील कर पाता है वो। तो उस केस को हम लोग neutral equilibrium के केस बोलते हैं।
इसमें मेन पॉइंट यही था कि जो GM, अगर GM पॉजिटिव होता है तो यहाँ पे Stable इक्विलिब्रियम में राइटिंग मूवमेंट जो क्रिएट होता है वो ब्रिंग बैक करता है वेसल को ओरिजिनल पोजीशन पे। लेकिन जब GM निगेटिव हो जाता है, जो कि unstable का केस है, उसमें क्या होता है, कैप्साइजिंग मूवमेंट क्रिएट होता है और जो कैप्साइजिंग मूवमेंट होता है उसके कारण जो वेसल है वो फर्दर हील करता है और फर्दर हील होने के कारण एक मूवमेंट ऐसा आता है जहाँ पे वेसल जो होता है अगर करेक्टिव एक्शन नहीं लिया जाता शिप्स ऑफिसर्स के द्वारा तो वो वेसल जो होता है कैप्साइज भी कर देता है। लास्ट था GM 0 होने का केस, जो कि neutral equilibrium का केस है, जिसमें ना तो वेसल कम बैक करता है और ना ही फर्दर हील करता है। और GM यानी कि Metacentric height का डेफिनेशन था, is the vertical distance between the centre of gravity and the metacentre, यानी कि जी से एम का जो ये डिस्टेंस है इसी को हम लोग मेटासेंटर के नाम से जानते हैं।